जीवन में कभी भी इन चार लोगों के पीछे मत भागना कौन से वो चार लोग हैं जिनके पीछे हमें कभी भी नहीं पढ़ना चाहिए जिनके साथ हमें संगत नहीं करना चाहिए पहले नम्मर में जो बेक्ति पीठ पीछे आपके बुराई करते हैं हम लोगों का आदत है अगर कोई सामने आ करके दो बात बहुत प्रेम से करें आपसे हम उसको इतना भरोसा करते हैं इतना उस पर विश्वास करते हैं अपने सारी बाते बताते हैं लेकिन ऐसा कभी मत सोचिएगा आपके सामने आ करके आपके पास में आ करके अगर वो बेक्ति किसी दूसरों का बुराई करता है तो समझो कि ये जाकर के बाद में मेरी भी बुराई जरूर करेगा जिसका आदत होता है पीठ पीछे बुराई करने का उससे कभी दोस्ती मत करिएगा ऐसे लोगों को फॉलो मत करिएगा उसके पीछे कभी मत भागिएगा दूसरे नमबर में गलत शलाहा देने वालों के पीछे कभी मत भागिए जो बेक्ती आपको गलत सलाहा देता है उस पर भरोसा मत करिएगा उसके पीछे मत भागिएगा अगर वो गलत राह पर चलने के लिए आपको बोल रहा है तो उसी समय से उससे दोस्ति खतम कर देना चाहिए चाहे कुछ भी हो जाए जिवन में गलत के साथ कभी नहीं चलना चाहिए तीसरे नमर में आपके गुप्त राज को दूसरों को बताने वालों के पीछे मत बढ़िएगा पीछे मत भागिएगा आपकी कोई गुप्य बात है आपने अपना मान करके अपने सारी राज उससे बोल दिया उसको बता दिया अपनी हर बात उससे सियर किया लेकिन आपके गुप्य बात वो किसी और को बताता है तो उससे दोस्ती खतम करिए कभी उसके पीछे मत भागिए क्योंकि ऐसे लोग बहुत ज़्यादा खतरनाक होते हैं जो आपके गुप्य बात को सबी को बताने वाले होते हैं ऐसे लोगों से कभी भी दोस्ती नहीं रखना चाहिए खास करके तब जब आपको पता चल चुका है ये हर बात बता दिता है तो बूल से भी अपने हर बात उसको बिलकुल ना बताएं चौथे नम्मर में जो बेक्ती आपका समय बरबाद करता है किसी का आदत होता है जब बेठे बेटे कुछ करने को ना हो तो दोस्तों के घर जा करके अपना टाइम तो बरबाद करते ही हैं लेकिन साथ में अपने मित्र का भी टाइम बरबाद करते हैं जिसके पास में कोई बात नहीं होता और कोई काम नहीं होता फालत में आकर के आपसे घंटों तक बात करते हैं आपका समय को बरबाद कर देते हैं ऐसे लोगों से दोस्ती मत करिए उसके पीछे मत भागिएगा आपको जीवन में कुछ पाना है कुछ करना है तो ये चार लोग से सदय वद्दूरियां बना करके रखेगा जो बेक्ती पीठ पीछे बुराई करता हो दूसरे नंबर में जो बेक्ती गलत सल्लाह देता हो तीसरे नंबर में जो बेक्ती आपके गुप्त राज सब को बताता हो और चौंथे नंबर में जो बेक्ती आपका समय बरवाद कर दे प्यार से बोल देंगे